नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग की नर्सिंग और पैरामेडिकल भर्ती को लेकर। तो यहाँ पर दोस्तों, सिफू की जो भर्ती है उसमें अनियमितता को लेकर के हाईकोर्ट ने जवाब मांग लिया है। क्या कुछ है पूरा मामला आपको बताते हैं बिल्कुल आसान भाषा में। और ये तो होना ही था, जिस तरीके से सिफू करता है या चिकित्सा विभाग की भर्तियों में करा जाता है ना, ये होना ही था। आप लोगों को याद होगा प्रियंका यादव का एक मामला, जिस बच्ची को सीफू ने, चिकित्सा विभाग ने ये कह दिया था कि वो तो वेरिफिकेशन कराने तो आई थी लेकिन कराया नहीं उसने वेरिफिकेशन, और फिर क्या हुआ था, उस बच्ची ने कोर्ट में याचिका लगाई थी और फिर कोर्ट ने उस बच्ची को लैब टेक्नीशियन के पद पर नियुक्ति दी थी। तो ये चिकित्सा विभाग है, थूकता है फिर चाटता है। और वही कहानी है कि चिकित्सा विभाग की जो मेरिट लिस्टें हैं, भर्तियां हैं, उनमें लूप होल्स छोड़े जाते हैं, जानबूझकर के गलतियां की जाती हैं ताकि भर्ती प्रक्रियाओं को और डिले किया जा सके। और उसी का ये जीता जागता उदाहरण आप लोगों के सामने है, ठीक है ना। अब जो हाईकोर्ट में मसला गया है वो क्या है आपको बताते हैं बिल्कुल। और ये वीडियो देख करके ये ना सोचे कि इस तरीके की चीज़ें हम ही बताते हैं। दैनिक आज का जो समाचार पत्र है दैनिक नवज्योति, उसमें आई है ये खबर, और आप लोग खुद भी पढ़िया कीजिए और विशेषज्ञ बने तो आप लोग बने, ठीक है। ये आप लोग देखें पूरी की पूरी खबर, ठीक है ना। एएनएम भर्ती में अनियमितता को लेकर हाईकोर्ट ने मांगा जवाब। जो जो सारा मसला है वो आप लोग देखो। एएनएम भर्ती 2023 में कट ऑफ से अधिक अंक लाने के बावजूद भी ईडब्ल्यूएस वर्ग की महिला अभ्यर्थी को वरीयता सूची में शामिल नहीं करने पर चिकित्सा सचिव स्वास्थ्य निदेशक से जवाब मांगा गया है। जस्टिस महेंद्र गोयल की एकल पीठ ने आदेश अन्ना कुमारी और अन्य की ओर से दायर याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए दिए हैं। याचिकाकर्ता जो है अन्ना कुमारी है और अन्य अभ्यर्थी हैं, और इनके एडवोकेट राम प्रताप सैनी ने बताया कि 19 मई 2023 को राज्य सरकार की ओर से एएनएम के सैंतीस सौ छत्तीस पदों पर विज्ञप्ति निकाली गई थी। सबसे पहले विज्ञापन सैंतीस सौ सैंतीस पदों पे था, सैंतीस सौ छत्तीस पदों पे था सॉरी। और भर्ती में बारहवीं पास एएनएम, दसवीं पास एएनएम, ये तो अखबार कुछ भी लिखते हैं। अब याचिकाकर्ता देखिए ईडब्ल्यूएस के जो अभ्यर्थी हैं, इन्होंने आवेदन किया था और इसके पास इस वर्ग का प्रमाण पत्र भी और राजस्थान के मूल निवासी भी है। याचिका में कहा गया कि 4 सितंबर 2024 को जो जारी भर्ती की वरीयता सूची जारी की गई, जिसमें ईडब्ल्यूएस वर्ग की कट ऑफ बावन पॉइंट पैंतीस अंक रखी गई, जबकि याचिकाकर्ता के तिरसठ से अधिक अंक हैं, यानी कि जो बावन था इससे लगभग 11 परसेंट अधिक इनके अंक हैं। इसके बावजूद भी सामान्य वर्ग में शामिल कर वरीयता सूची में शामिल करने से इनकार कर दिया। अब देख सकते हैं दोस्तों, ये कह रहे हैं कि भाई इनको ईडब्ल्यूएस का बेनिफिट्स नहीं दिया, किस कारण से नहीं दिया, और जबकि इनका अंक आना चाहिए था, ठीक है ना। ईडब्ल्यूएस के अकॉर्डिंग इनका सिलेक्शन होना चाहिए था। किसी भी उम्मीदवार को चयन से वंचित नहीं किया जा सकता। और इनका कहना है कि भाई इस अभ्यर्थी को ईडब्ल्यूएस वर्ग में शामिल किया जाए और अंतिम चयन सूची में भी शामिल करें।
जवाब यहाँ पर मांग लिया है। मसला तो देखिए दोस्तों, ये अभ्यर्थी बता सकती है क्या कुछ है, ठीक है, लेकिन इस तरीके की चीज़ें हुई हैं, ठीक है। अभी तो और याचिकाएं आप लोगों को मिलने वाली अगले कुछ दिनों के अंदर, ठीक है ना, और याचिकाएं अभी मिलने वाली हैं अगले कुछ दिनों के अंदर। हाँ, एक और चीज़ है, ई डब्ल्यू एस किन को नहीं मिलेगा, जो अदर स्टेट्स की हैं, जैसे हरियाणा की हैं, राजस्थान में शादी हो गई, पंजाब की हैं, राजस्थान में शादी हो गई, या कहीं की भी हैं जिनकी राजस्थान में शादी हो गई और वो ई डब्ल्यू एस का लाभ अगर लेना चाह रही हैं तो उन्हें इस ई डब्ल्यू एस का लाभ नहीं मिलेगा, ठीक है। ये बिल्कुल सिफू ने साफ कर दिया और भर्तियों में यही रूल रहता है। आप अगर अन्य राज्य की चाहिए एस सी एस टी है ना, और राजस्थान में आपकी शादी हो रखी है, तो आप उस वर्ग का लाभ नहीं ले सकते, उस वर्ग का लाभ नहीं ले सकते, यानी कि जिस वर्ग की आप हैं। तो ई डब्ल्यू एस अगर किसी ने लगाया है, चाहे वो नर्सिंग ऑफिसर हो चाहे वो हो। दूसरी बात ये भी है, जिस टाइम पर ये पिछले साल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लिस्ट आई थी और उसके बाद सिफू ने एक चांस दिया था एडिट करने का फॉर्म को, और किसी ने उस टाइम पे जर्नल से जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ था और फिर किसी ने ई डब्ल्यू एस लगाया था, उनको भी ई डब्ल्यू एस का लाभ नहीं दिया। कभी ये चढ़ जाओ सिफू की छाती पर कि मैंने तो ई डब्ल्यू एस से फॉर्म भरा था। अगर किसी ने एडिट करके जर्नल से लिस्ट आने के बाद ई डब्ल्यू एस करा था तो उनको भी बाहर कराया सिफू ने, उनको जर्नल का ही लाभ दिया, क्योंकि नियमों के अकॉर्डिंग सिफू ऐसा नहीं कर सकता। तो उनको उस टाइम पे तो शामिल कर लिया था, लेकिन अब जो है फाइनल जो सूची आई ई डब्ल्यू एस का, ए एन एम्स का ई डब्ल्यू एस में, तो उनको नहीं माना इन्होंने डब्ल्यू, यानी कि लिस्ट देखने के बाद कईयों के मन में लड्डू फूटे, अरे यार जनरल में तो हुआ नहीं, अब हम ई डब्ल्यू एस में लगा देते हैं, क्योंकि ई डब्ल्यू एस की तो पचास कट ऑफ है, लगा दिया ई डब्ल्यू एस उस टाइम पे तो, लेकिन बाहर अब कर दिया फाइनल लिस्ट में सिफू ने। ऐसा ही और भर्तियों में होने वाला है, ठीक है। तो थोड़े दिनों की खुशी है, रख लीजिए आप लोग। गलती तो गलती होती है ना भाई, ऐसे कैसे आप लोग वेरिफिकेशन का लिस्ट आने के बाद अपना सर्ट शपथ पत्र जो है लगा सकते हो, सर्टिफिकेट लगा सकते हो कि मुझे टी डब्ल्यू एस का लाभ दिया जाए, पहले कहाँ थे भाई साहब। तो ये सारी चीज़ें हैं साथियों। अब ये जवाब मांगा गया है, ये कह रहे हैं कि भाई मेरा तो तिरसठ परसेंट है, मैं राजस्थान की मूल निवासी हूँ। अगर राजस्थान की मूल निवासी है तो भाई इनको शामिल करना चाहिए, देखिए, है ना। बाकी देखिए मसला तो इनसे पता करने पर पता चलेगा कि आखिर कहानी क्या है, किस वजह से इनको बावन पॉइंट पैंतीस से और तिरसठ परसेंट पर ले ले जाके गया, है ना। तो ये पूरी जानकारी है ना। देखते हैं दोस्तों फिलहाल क्या कुछ होगा। ये हो सकता है कि उस टाइम पे इनके पास कोई और सर्टिफिकेट हो, है ना, तो ये भी हो सकता है कोई और वजह हो। बाकी तो वजह तो कोर्ट में तो इन्होंने यही कहा कि भाई हमने ई डब्ल्यू एस का ऐसे ऐसे आवेदन करा था और मूल निवासी हैं राजस्थान के, तो देखते हैं आप। बाकी ये देखिए ऐसे या और भी याचिकाएं आपको मिल जाएंगी, पी एच की याचिकाएं मिल जाएंगी, ये ई डब्ल्यू एस वाली याचिकाएं मिल जाएंगी आप लोगों के पास, O B C C L N C L वाला मामला मिल जाएगा आप लोगों के पास। एक दो मामले ऐसे भी आने वाले हैं कोर्ट में, ठीक है ना, ऐसे भी आने वाले हैं कि उनको O B C N C L का लाभ नहीं दिया, ठीक है, ओबीसी एनसीएल का लाभ नहीं दिया, जबकि उन्होंने उस टाइम पे ओबीसी एनसीएल का जो का, कास्ट सर्टिफिकेट है, जाति प्रमाण पत्र दे दिया था, तो लेकिन उनको नहीं माना, कंसिडर नहीं किया, परिवेदना में भी डाल दिया था। तो ऐसे मामले भी एक दो मिलने वाले हैं आप लोगों को, ठीक है ना। याचिका लगती रहेंगी। देखिए जिसको गलत हुआ, जिसके साथ वो सोचेगा यार मेरे साथ तो गलत हुआ, मैं तो जाऊंगा कोर्ट या जाऊंगी मैं कोर्ट, तो उनको आप लोग नहीं रोक सकते। फिलहाल इस भर्ती में ऐसा कोई मसला है नहीं रुकने का टुकने का, ठीक है ना। ये मस्त रहो आप लोग, ये सबसे अच्छी बात है कि स्टे वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल भी। और ये कोर्ट में मामला जाने का मतलब ये नहीं कि भर्ती रुक जाएगी ऐसा वैसा हो जाएगा। यार दो साल से चल रहे हो आप लोग, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला कि भर्ती रुक जाएगी और भर्ती हो जाएगी। आप लोग तो जल्दी से जल्दी इसके चॉइसेस भरवाने की कोशिश करो। ए एन एम्स जितनी भी इस वीडियो को वॉच कर रही हैं, आप लोग तो जल्दी से जल्दी पोस्टिंग के लिए चॉइस भरवाने की कोशिश करो, ठीक है, ताकि जल्दी नियुक्ति मिल सके। जितना समय छोड़ोगे ना उतना फिर कोर्ट में भी खतरनाक होगा आप सब लोगों के लिए। देते रहो दो महीने, दो महीने कोई जाके कह देगा ये हो गया और वो हो गया, फिर कोर्ट स्टे वगैरह कर दे, तो जल्दी से नियुक्ति हो जाए ना तो ये ये तुम्हारा जो कोर्ट कचहरी में जाते ये खबर से पता नहीं बहुतों को तो बुखार हो जाएगा कि क्या हुआ यार, कैसे क्या हुआ, क्योंकि बहुत लोग उल्टा ले लेते हैं ना, बस इस खबर को उल्टा चला देंगे, अरे भर्ती रुक गई, ये हो गया वो हो गया। तो ऐसा है कि ज़्यादा समय देते हो तो फिर भर्ती प्रक्रियाओं रुकने की संभावना बढ़ जाती है, है ना। तो आप इंतज़ार किसी का नहीं करना चाहिए, मुझे तो ऐसा लगता है। आप लोग खुद से कोशिश करें कि वो आप चॉइसेज भरवाएं और नियुक्ति आप लोग ले लें, ताकि ये कोर्ट कचहरी के लफड़े हैं ना आ भी जाएं बाद में स्टे वगैरह, तो भी आप लोगों को तो कोई घंटा फ़र्क नहीं पड़े। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आप लोग, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। फिलहाल जानकारी को शेयर कर देना। जय हिंद, जय भारत।